हेलो फ्रेंड्स, आपका Study IQ Academy में स्वागत है। आज आपके लिए मैं पुस्तकालय भर्ती जो 2018 की निकली हुई थी उसी की Exam Date और कितने फॉर्म भरे गए उसकी पूरी जानकारी आपको मिलने वाली है। Exam Date का अब तक क्या हुआ, 10 महीने हो गए आपके एग्ज़ाम को लेकर के इसकी भर्ती निकाले हुए और सितंबर में इसका एग्ज़ाम करवाने की बोला गया था, तब तक अब से अब तक कोई भी एग्ज़ाम नहीं करवाया गया, ना ही Exam Date दी गई। ये इतना बड़ा धोखा क्यों किया जा रहा है कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा? क्योंकि इसके बाद जो कर्मचारी चयन बोर्ड ने जो भर्तियां निकाली थी उसका एग्ज़ाम भी करवा दिया है और परिणाम भी आ चुके हैं, पर इस भर्ती का अभी तक कोई भी सूचना नहीं दी गई है। तो इसलिए हमने इस भर्ती को दोबारा उस्काने की कोशिश की है आप स्टूडेंटों को मद्देनज़र रखते हुए, क्योंकि ऐसे स्टूडेंट तो चुपचाप बैठे रहेंगे, स्टूडेंटों का कुछ नहीं है। कोई यूट्यूबर भाई है या कोई न्यूज़पेपर है, इस न्यूज़ को ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा आगे शेयर करेगा या आधा इसको रोज़ डालेगा तो इसका कोई गवर्नमेंट सॉल्यूशन भी निकालेगी। यदि आप चुप बैठे रहोगे तो इस भर्ती का कुछ भी नहीं होने वाला, ये आपसे मैं सच बता देता हूँ। तो इस वीडियो को आगे से आगे शेयर कर देना ताकि आप ही का ही भला हो सके। तो मैं चलता हूँ, आपके लिए पूरी जानकारी बता देता हूँ। Official क्या आई हुई है आज के न्यूज़पेपर में, जो राजस्थान पत्रिका है उसी में आई हुई है। तो आप देख सकते हो, ये पूरी जानकारी आप देख सकते हो किसने दी है, बी एल जाटव अध्यक्ष राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के द्वारा ये जानकारी आपको मिल रही है। तो देख लेते हैं इसमें क्या जानकारी है। पुस्तकालय अध्यक्ष परीक्षा 2018 की जो भर्ती थी उसी के बारे में बता रहा हूं मैं आपको। भर्ती निकले 10 माह बीते, भर्ती निकले हुए आपके 10 माह बीत चुके, परीक्षा का पता ही नहीं अब तक। तो परीक्षा का अब तक कोई पता नहीं है। आगे जानकारी देखते रहिए आप। जयपुर एट the rate पत्रिका राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड ने 10 महीने पहले भर्ती निकाली, लेकिन परीक्षा लेना ही भूल गया। तो आप देख पा रहे होंगे जो कर्मचारी चयन बोर्ड है राजस्थान का, वो परीक्षा लेना ही भूल गया है। अब तक 10 महीने से क्या कर रहा है वो, अब तक किसी को पता नहीं है इस बारे में। मामला पुस्तकालय अध्यक्ष ग्रेड थर्ड भर्ती का परीक्षा का है। तो आप देख पा रहे हो पुस्तकालय अध्यक्ष ग्रेड थर्ड भर्ती का मामला है, तो उसी के बारे में आपको बता रहा हूँ। तो आगे देखते रहिए आप। बोर्ड ने मई 2018 में 700 पदों पर भर्ती की विज्ञप्ति जारी की थी। तो आपने देखा होगा 700 भर्ती पदों पर उन्होंने भर्ती निकाली थी, पर अब तक उनका कोई रिस्पॉन्स नहीं है इस भर्ती को लेकर के। आगे क्या है इसमें, इसमें नॉन टीएसपी एरिया के लिए चार सौ पिचासी और टीएसपी एरिया के लिए 215 पद थे। तो वह आप देख सकते हो इसमें इतने पद थे अलग अलग के लिए। जून जुलाई में आवेदन मांगे थे, तो जून जुलाई में आवेदन मांगे थे, अब दोबारा जून जुलाई आने वाला है, तब तक कोई इनका रिस्पॉन्स नहीं है। तो इसी को देखते हुए आप आगे से आगे शेयर जरूर करते रहिएगा। करीब चौवालीस हज़ार आवेदन किए गए थे। तो आप देख सकते हो 700 पदों में कितने आवेदन किए गए, 700 पदों पर आवेदन किए गए हैं चौवालीस हज़ार, चौवालीस हज़ार आवेदन किए गए हैं। तो ये आपके लिए पूरी Official डाटा है, आपके लिए पूरी जानकारी मैंने बता दी है। आगे क्या है इसमें, किए गए थे। विज्ञप्ति जारी हुई तब परीक्षा अगस्त सितंबर, जब विज्ञप्ति जारी हुई थी तो अगस्त सितंबर में इसकी Exam Date रखी गई थी एक्सपेक्टेड, जिसमें कोई एग्जाम नहीं करवाया गया, संभावित बताई गई थी। लेकिन 10 माह बाद भी तिथि घोषित नहीं की गई है, जबकि बाद की भर्तियों विज्ञप्तियों की परीक्षा होकर नतीजे जारी हो गए। जबकि आपने देखा होगा और बहुत सारी वैकेंसियां इसके बाद निकाली गई थी, उनका भर्ती परीक्षा सब कुछ परिणाम भी जारी हो गया है। तो आपने देखा होगा ये आपके साथ बहुत बड़ा धोखा किया जा रहा है। तो जल्दी से जल्दी आप इसका कुछ करें, और हम तो कर ही रहे हैं, जो भी हमारे साथ हैं सबका हम पूरा पूरा सॉल्यूशन देने की कोशिश करते हैं, बस आपका साथ मिलना चाहिए। आप देख पा रहे होंगे Exam Date के लिए यहाँ कुछ और बोला गया है, लोकसभा चुनाव के बाद ही भर्ती परीक्षा का तारीख घोषित की जाएगी। तो आप देख सकते हो लोकसभा चुनाव के बाद ही भर्ती परीक्षा का तिथि घोषित किया जाएगा, क्योंकि अब तो एग्जाम की तिथि घोषित नहीं की गई तो अब तो आपकी एग्जाम नहीं होगी, ऐसा इसमें बोला गया है। तो आप देख सकते हो ये किसने बोला है, आप देख सकते हो बी एल जाटवत, जो कि कर्मचारी चयन बोर्ड के अध्यक्ष हैं, अध्यक्ष राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड। तो आप देख सकते हो बी एल जाटव ने ये पूरी जानकारी आपको दी है। तो 10 महीनों से अब तक इनको कोई भी सूचना नहीं मिली थी स्टूडेंटों को, इसीलिए मैंने दोबारा ये वीडियो बनाई और आगे से आगे इसको उस्काने की कोशिश की ताकि सभी स्टूडेंटों को इसका कोई फ़ायदा मिल सके और कुछ इसकी सूचना मिल सके, दोबारा कोई रिस्पॉन्स आए इनकी तरफ से। तो धन्यवाद दोस्तों, कोई आपकी अगले अपडेट के साथ हम आपसे मुलाकात करते हैं। जब तक take care, bye bye, good night, जय हिंद, जय भारत दोस्तों।